हे फ्रेंड्स, तो क्विक review में बात करते हैं सी के season 2 की, जिसके सीजन 1 को ही देखकर ये बात पूरी तरीके से बिल्कुल साफ साफ क्लियर हो गई थी कि सीजन 1 के बाद इसका season 2 बिल्कुल भी आना नहीं चाहिए, क्योंकि भूमि की लाइफ में क्या चल रहा है क्या नहीं, उसे बेमतलब का सीजन 1 में इतना घसीट कर 7 एपिसोड्स बनाए गए थे। तो उसी स्टोरी को फॉलो करते हुए अब इसका season 2 भूमि की ही लाइफ में क्या चल रहा है उस पर फोकस करता है, जहाँ पर उसे ये डिसाइड करना है कि वो अपनी पुरानी लाइफ, जहाँ पर उसे एक हिसाब से कोई भी इज्जत नहीं देता है औरत के चलते, यानी ईमानदारी के रास्ते पर चलकर वो अब इसके season 2 में अपनी ड्यूटी निभाए या फिर नायक के रास्ते पर चलकर वो सारी की सारी चीजें हासिल कर ले जिसका वो सपना देखा करती थी। तो वही सारी चीजें और भूमि के कैरेक्टर में बदलाव जो बेमतलब के हमें season 2 में भी दिखाए जाते हैं, जिसका पहला एपिसोड ठीक ठाक है, या फिर इसके season 2 को मैं सीजन 1 से थोड़ा बहुत बेटर कहूँ तो भी ठीक रहेगा, लेकिन इतना ज्यादा भी बेस्ट नहीं कि मैं आपको रिकमेंड करूँ कि आप अपना समय सीरीज को देखकर मुझे कमेंट में गालियां सुनाओ। बाकी ठरकी ऑडियंस के लिए इस शो में जो पहले सीजन में था season 2 में भी डाला गया है, तो उनके लिए ये शो चल रही इस बेमतलब की स्टोरी के हिसाब से ठीक ठाक सा है। बाकी मास ऑडियंस भी इस शो से उतना ज्यादा अपील नहीं हो पाएगी, जिस कारण से उनकी नजर में इस सीरीज की रेटिंग बनेगी सीधे सीधे सी प्लस की। और बात करें क्रिटिक्स की, तो क्रिटिक्स को भी ये शो कुछ खास ज्यादा पसंद नहीं आ रहा है, जिसके चलते उनके नजर में ये शो बी की कैटेगरी डिजर्व करता है। और बात रही मेरी, तो मैंने सीजन 1 की तरह season 2 को भी बिल्कुल भी इंजॉय नहीं किया है। भले से ही शो का बजट काफी ज्यादा अच्छा और एक्टर्स की परफॉर्मेंस भी अच्छी क्यों ना रहे, लेकिन इस शो की कहानी में वो बात नहीं जिसे डालकर इसके बेमतलब के पूरे सात सात एपिसोड्स दोनों सीजन में बनाए गए हैं। यानी कि ये कंटेंट अगर काफी कम समय में निपटा कर खत्म कर दिया जाता तो वन टाइम वॉच के हिसाब से ठीक था, लेकिन सीरीज के हिसाब से जैसे कि मैंने कहा इस पर समय की बर्बादी ही मानी जाएगी, जिसे ध्यान में रखकर मैं इस सीरीज को सी की कैटेगरी में रखूंगा। खैर, तो अब इस सीरीज के बारे में और बात कर कर आपके टाइम को मैं बिल्कुल भी बर्बाद ना करते हुए इस वीडियो को यहीं पर जल्द से जल्द खत्म करूंगा, जिसे लेकर अब आप अपनी राय मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हो। बाकी मैं हूं अजीज, मिलूंगा आपसे जल्द ही दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.